दोस्तों, wheels and blocks में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ताटा की तरफ से आने वाले ताटा छोटा हाथी पेट्रोल वेरियंट की, मदब ताटा ऐस गोल्ड पेट्रोल के बारे में तो चलो वीडियो शुरू करते हैं सामने से देखने में विंडशील्ड एक दम बड़ी है, बड़े बड़े वाइपर्स हैं और एस गोल्ड पेट्रोल सुन्दर लगती है। इसके बड़े सिंगल चैंबर हैलोजन हैडलेंब्स हैं, इनका थ्रो बहुत अच्छा है और ये गाड़ी रोड पे चलते हुए रात को अपनी अलग प्रिजेंस रखती है। सामने की तरफ फाइबर की ग्रिल, टाटा का लोगो और नीचे की तरफ फॉग लैप लगाने की जगा दी हुई है। मतलब आपको सारी यूटिलिटीज पर लेंगी और साथ में कमाल के लुक्स जो की पिकप सेग्में में जनरली मिस होते हैं। साइट से देखने में आपको बड़ी अडोर देखेंगे CX का ब्रेंडिंग है और एक बहुत बड़ीया विंडो है जिससे कि आप अराम से हवात हो जाती है के इवन पूरा वैंटी लेटेड रहता है और साथ में टर्न्स वगरा लेते में कोई दिक्कत नहीं आती है। CX के ब्रेंडिंग का मतलब है यह पेट्रोल वेरियंट है अगर हम टायर की बात करें तो बारा इंच के ट्यूबलेस टायर हमें यह देखने को मिलते हैं यह रेडियाल टायर है चार बोल्ट के साथ में बोल्टेड है आगे की तरफ आपको पैराबोलिक लीफ suspension देखने को मिलेगी यह पेट्रोल का टैंक E20 फ्यूल कंप्लाइंट है यह मतलब 20% ethanol भी आप इसके अंदर डाल सकते हो डाला मैंने बताया लंबा है और साड़े साथ सो किलो पेलोड ले जाने में टाटा इसकुल पेट्रोल सक्षम भी है इसकी reverse light डाला के ठीक नीचे की त तरह मजबूत भी साइट से देखने में भी गाड़ी काफी नीट और क्लीन है और ड्राइवर साइड आपको कोई भी ऐसी चीज नहीं मिलती है सिवाए इस्ट्रेट चैसी के silencer जो है वो इसी तरफ निकलता है गाड़ी के wheelbase की बात करें तो 2100 mm का है और 160 mm का ground clearance इसके साथ पर आता है है electronic escalator अब आया है अब इसका steering smooth और light हुआ है साथ में digital console मिलेगा जिसमें gearshit advisor जैसी चीज़े आती है ताकि आराम से पता चल सके और eco पे mode पर चल रहे है normal mode पर वो भी आपको पता चलता है खाली गाड़ी या फिर half-loaded गाड़ी eco mode पर चलाने में बहतर है पाच speed का gearbox आपको यहां देखने को मिलेगा जो कि पहले चार स्पीड का था eco का mode अब यहां बीच में देखने को मिलेगा साथ में USB बेस चार्जर भी मिलेगा जिससे कि अपने mobile को चार्ज कर सकते हो अंदर काफी सारे utility spaces हैं उपर की तरफ light है और cabin जो है वो एकदम बढ़ा है जिससे कि आप कोई दिक्कत नहीं आती पेचे की तरफ bottle holder भी आपको देखने को मिलेगा और यहां पे आप magazines वगरा आपने टोल की परचिया रिसीट्स वगरा रख सकते हो राम से सीट्स अब फॉल साइज की मिलती है जोगी बहुत बड़ा improvement है और यह cabin walkthrough है मतलब एक तरफ से दूसरी तरफ जाया जा सकता है utility की मामले में Tata Ace Gold Patrol को 5 out of 5 marks Tata Ace Gold Patrol में आपको आता है 30 horsepower का engine और 55 newton meter की power बनाता है यह 2 cylinder का 694 cc का naturally aspirated multiport fuel injection system वाला petrol engine है और 30% की gradability मिलती है मतलब 14 degree का जोगी काफी जाद है पाज स्कूर्ट के gearbox और single plate drive friction clutch के साथ में बहुत ही बढ़िया जो है वो गाड़ी आती है 65 km per hour की maximum speed के साथ में यह गाड़ी बहुत आची stable रहती है जो payload मिलता है जो गाड़ी के dimensions मिलते है जो road presence मिलती है वो सब आपको कम देना है और आपके profits बढ़ने ही वाले हैं तो आप बताईए unique से features और interesting से कहानी वाली टाटा एस गोल्ड पैट्रोल आपको कैसी लगती है और हाँ एस फेमिली जो है वह अब 23 लाग से जादा क्यों होगी मतलब 23 लाग से जादा लोगों ने टाटा एस फेमिली प आपना ने भी